गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। बेटा आज हम आपको बोर्ड का जो पेपर है, ठीक है, बोर्ड का आपका उर्दू बी का जो पेपर था, कौन सा? उर्दू बी का, यानी जान पहचान का, ठीक है, जान पहचान का जो आपका पेपर था उसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं। और जो आपका दूसरा वाला पेपर था उर्दू ए का, ठीक है, वो भी हमने डिस्कस कर दिया है। तो दोनों एक साथ ही ऑलमोस्ट अपलोड होंगे। अगर आप ए के हैं तो आप ए देख लीजिए, अगर आप बी के हैं तो बी के देख लीजिए, ठीक है। ये कोई ऑफिशियल मार्किंग स्कीम नहीं है, ये मैं आपको अपनी तरफ से आंसर्स बताऊंगी। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, आपको आंसर्स बताएंगे अपने बिहाफ पर, ठीक है। तो आप लोग एक बार मैच कर लीजिएगा कि आपके आंसर्स कैसे रहे, कितने आपने सही किए हैं, कितने आपने गलत किए हैं, क्योंकि ये बोर्ड का एग्ज़ाम है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बेटा जैसा आप देख पा रहे हैं कि सारे सेट ऑलमोस्ट सेम थे, कोई भी सेट अलग नहीं था। देखिए यहाँ लिखा हुआ ना उर्दू कोर्स बी, ठीक है। आगे आ जाइए, तो सबके सेट सेम थे। यहाँ पे आपको कुछ सवाल इंस्ट्रक्शन जर्नली आपको दिए गए थे जो आप लोग ने ऑलमोस्ट पढ़ ही लिए होंगे। इसके बाद अगर हम बात करते हैं रीडिंग कॉम्प्रहेंशन की, तो मेरे ख़्याल में आ, मुझे नहीं लगता कि इसमें आपको कोई भी चीज़ जानने की ज़रूरत है। यहाँ पे सारी बातें साफ़ तौर पे थी जो आप लोग ने कर भी ली होंगी, ठीक है। आगे आ जाते हैं इस पे, क्योंकि ये आपका नज़्म थी, इसमें आपने थोड़ी सी गड़बड़ करी होगी। तो देखिए यहाँ लिखा है जंग तो ख़ुद एक मसला है, जंग क्या मसलों का हल देगी, ठीक है। आग और खून आज बख्शेगी, भूख और एहतजाज कल देगी। इसलिए ए शरीफ इंसानों, जंग टलती रहे तो बेहतर है, आप और हम सभी के आंगन में शमाएँ जलती रहें तो बेहतर है, ठीक है। तो ये नज़्म थी। अब इसमें आपका पूछा गया कि भाई इस नज़्म के शायर कौन है, ठीक है। तो कौन है इस नज़्म के शायर, जल्दी से आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए। देखिए अगर आपने साहिर लुधियानवी साहब का नाम लिखा है तो ये आंसर आपका ठीक होगा, अदरवाइज़ आपका आंसर गलत हो जाएगा, ठीक है। इसके जो शायर हैं वो कौन है, साहिर लुधियानवी, ठीक है। तो अब यहाँ लिखते हैं जंग क्या है, तो जंग खुद एक मसला है। इसका जवाब क्या होगा, जंग खुद एक क्या है, मसला है, ठीक है। इसका लिखा है जंग क्या बख्शेगी, तो जंग क्या बख्शेगी, सिर्फ खून, आग, भूख, प्यास, है ना। गर्ज़ ये कि सिर्फ तबाही और बर्बादी ही बख्श सकती है जंग। शमा कहाँ जलती रहे तो बेहतर है, हम सबके आंगन में, यानी कि लड़ाई झगड़ा ना हो, है ना, हम सबके जो आल औलाद है वो सब क्या है, ज़िंदा रहें। अगला लिखा है इस नज़्म में शायर किससे मुखातिब है। तो देखिए मुखातिब होने का मतलब होता है कि शायर किससे बात कर रहा है, तो शायर जो है वो आम पब्लिक से, इंसानों से बात कर रहा है। इस नज़्म का क्या नाम है, ए शरीफ इंसानों, है ना। तो यानी यहाँ पे जो शायर मुखातिब है या शायर जिससे बात कर रहा है वो कौन है, वो हम आप जैसे इंसान हैं, है ना, उनसे मुखातिब है कि भाई आप ये ना करें, ठीक है। आगे आ जाइए। अब ये आपका गैर दरसी इक़्तिबास है, ये भी कोई बहुत मुश्किल नहीं था, उम्मीद करती हूँ ये भी आप लोग ने कर लिया होगा, ठीक है। यहाँ से आप लोग देख सकते हैं। खैर चलिए आ जाइए।
हाँ, अगर हम इसकी बात कर लें तो देखिए यहाँ लिखा है आदमी के हाल पर आती है मुफलिसी। मुफलिसी मतलब क्या होता है बेटा? गरीबी, ठीक है। किस किस तरह उसको सताती है मुफलिसी, ठीक है। यानी जब इंसान के हाल पर मुफलिसी आ जाएगी तो उसे किस तरह से परेशान करती है, है ना। प्यासा तमाम रोज़ बैठाती है मुफलिसी, है ना। भूखा तमाम रात सुलाती है मुफलिसी। गरीबी ही होती है इंसान को जो भूखा प्यासा रहने पर मजबूर कर देती है, है ना। ये वो, ये दुख वो जाने जिस पर आती है मुफलिसी, यानी गरीबी का दुख सिर्फ वही जान सकता है जो गरीब है, है ना। जिसने गरीबी नहीं देखी वो नहीं जान सकता। आगे लिखते हैं मुफलिस का दर्द दिल कोई जानता नहीं, मुफलिस की बात कोई मानता नहीं, है ना। ज़ात और हसब नसब कोई जानता नहीं, सूरत भी उसकी फिर कोई पहचानता नहीं। यहाँ तक नज़र से उसको गिराती है मुफलिसी। कहने का मतलब ये है कि जो एक इंसान मुफलिस है, है ना, उसके दिल का जो हाल है ना, उसका जो दर्द है वो कोई नहीं समझ सकता, क्योंकि हम और आप मुफलिस नहीं हैं, है ना। हम और आप गरीब नहीं हैं जो हम किसी गरीब का दर्द समझे। कहते हैं ना जिसको चोट लगती है दर्द उसको ही पता होता है। और फिर मुफलिस की कोई बात भी नहीं मानता, है ना। जो इंसान गरीब होता है ना, अगर वो सच भी बोल रहा होगा ना तब भी इंसान को क्या लगता है, अरे ये झूठ बोल रहा है, ये गरीब है, इसने ही चोरी की होगी, है ना। फिर आप चाहे कोई भी ज़ात के हो, कोई भी हसब नसब के हो, यानी आप कहने का मतलब ये है कि इंसान अगर गरीब होता है ना तो उसकी समाज में, रिश्तेदारों में कोई इज़्ज़त नहीं होती। वहीं अगर वो इंसान अमीर हो जाए, उसके पास बहुत सारे पैसे आ जाए ना, तो उसकी इज़्ज़त अपने आप बढ़ जाती है। आ रही है बात समझ में? तो यहाँ कहते हैं ना, यहाँ तक नज़रों से भी गिराती है, कौन गिरा देती है उसे? मुफलिसी गिरा देती है, ठीक है। अब अगर इसमें हम सवाल जवाब देख लें तो देखिए लिखा है मुफलिसी के माने गुर्बत है। ये अल्फाज इक़्तिबास में कितनी बार आया है? तो मुफलिसी देख लीजिए कितनी बार आया है, काउंट कर लीजिए, one two three four five, है ना। तो मुफलिसी है ना, फाइव और सिक्स, ठीक है। तो टोटल मुफलिसी जो है वो सिक्स बार आया है, लेकिन हाँ मुफलिस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे दो बार मुफलिस भी आया है, ठीक है। मुफलिसी टोटल छः बार आया है। आगे आ जाइए, यहाँ लिखा है मुफलिसी किस पर आती है, ठीक है। तो किस पर आती है? इंसानों पर ही तो आती है गरीबी, ठीक है। आगे देखिए यहाँ लिखा है मुफलिसी तमाम रात कैसा सुलाती है? तो भूखा सुलाती है, है ना। मुफलिस का दुख कौन समझ सकता है? तो मुफलिस का दुख वही समझ सकता है जो खुद मुफलिस हो, ठीक है। मुफलिस के साथ लोग क्या क्या करते हैं? तो मुफलिस के साथ लोग क्या करते हैं, उसको पहचानते नहीं हैं, उसकी इज्जत नहीं करते हैं, है ना, उसके उसको नज़रों से गिरा देते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें हो जाएंगी। अब अगर हम आगे बात कर लेते हैं राइटिंग स्किल में, तो बेटा आप लोगों को यहाँ पे तीन मजमून के उन्वान दिए गए थे, तीनों में से किसी एक पर आपको करना था। अब आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे कि आपने किस पे करा है, पसंदीदा उस्ताद पे करा है या कौमी त्यौहार पे करा है या यौम आज़ादी पर करा है, ठीक है।
तो मैं आप लोग को बता चुकी हूँ कि कभी भी अगर बेटा आप लोग से ये कहा जाए कि भाई कोई ऐसे लिखिए तो देखिए दुनिया में ना बहुत सारे टॉपिक्स हैं, आप सारे याद नहीं कर सकते, है ना। तो मैंने आपको ट्रिक बताई थी कि आप इसको कैसे लिख सकते हैं। इसे तीन हिस्सों में डिवाइड कर दीजिए। पहला ये बताइए कि वो टॉपिक है क्या, ठीक है। दूसरा वो बताइए कि उसे कैसे मनाते हैं या वो क्यों इम्पॉर्टेंट है, है ना। और तीसरे पॉइंट में आप उसे कंक्लूड कर दीजिए, ख़त्म कर दीजिए, ठीक है। इसके बाद देखिए आपको यहाँ पे एक ख़त था और एक दरख्वास्त थी कि भाई भाई की शादी में जाने के लिए आपको छुट्टी चाहिए थी तो प्रिंसिपल से दरख्वास्त मांगनी थी, ठीक है, छुट्टी की। और इसके अलावा वालिद साहब से पैसे मांगने थे किताबें ख़रीदने की। तो ज़्यादातर बच्चों ने तकरीबन यही वाला किया है कि भाई छुट्टी मांगना प्रिंसिपल से ज़्यादा आसान होता है। आप मुझे कमेंट करके बताइएगा आप लोग ने कौन सा किया है। इसके अलावा अगर हम बात कर लें फिफ्थ क्वेश्चन में दोनों में से कोई एक करना था, सैयद एहतिशाम हुसैन के बारे में लिखना था या रज़िया सुल्तान के बारे में लिखना था। तो उम्मीद करती हूँ आप सबने रज़िया सुल्तान के बारे में ही लिखा होगा। अगर सैयद एहतिशाम हुसैन के बारे में भी लिखा है तो भी अच्छी बात है, है ना। आ, कैसे लिखना था ये मैं आप लोग को पहले भी बता चुकी थी कि हमेशा याद रखिए कि वो राइटर जो है उनका क्या नाम है, रियल नेम क्या है, है ना, तखल्लुस क्या इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा कि भाई वो कब और कहाँ पैदा हुए, कब उनकी वफ़ात हुई, इसके अलावा उन्होंने कौन-कौन सी तसनीफ़ लिखी हैं, ये सारी चीज़ें आपको लिखनी थी। और अगर हम बात करें रज़िया सुल्तान की तो यहाँ पे आपको रज़िया सुल्तान सबक जो था उसका पूरा खुलासा लिखना है कि किस तरह से अल्तुमिश बादशाह थे, उन्होंने अपनी सारी जो आ, हम कह सकते हैं तख्त नशीनी थी वो अपनी बेटी के नाम की थी, है ना। और फिर रज़िया सुल्तान ने कितनी बहादुरी से, कितनी हिम्मत से उस चीज़ को चलाया, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको लिखनी थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में अगर आप देखते हैं अल्लामा इकबाल की शायरी के ऊपर आपको बात करनी थी, या फिर नेकी और बदी जो नज़्म है वो हमें क्या पैगाम देती है। देखिए पैगाम देना, मरकज़ी ख़याल होना, खुलासा होना, ये ऑलमोस्ट सब चीज़ें एक ही जैसी होती है, है ना। तो नेकी और बदी आपको क्या बताती है? नेकी और बदी यही तो बताती है कि दुनिया जो है ये इस तरह की बस्ती है जहाँ आपको ना देर नहीं है, अंधेर नहीं है, आप जो करोगे वो आपको मिलेगा। यानी हमें क्या करना है, हमें अच्छा और नेकी की तरफ काम करने हैं ताकि हमारे साथ भी अच्छा हो, क्योंकि अगर हम बुरा काम करते हैं, बुराई की तरफ जाते हैं तो हमारे साथ भी बुरा होगा, है ना। वो कहते हैं ना कि अगर आप किसी दूसरे के लिए गड्ढा खोदेंगे तो एक दिन उसमें आप खुद भी गिरेंगे, ठीक है। अब आ जाते हैं ग्रामर में, क्योंकि देखिए बेटा ऊपर वाला जो हिस्सा है वो ऐसा है कि भाई आप कुछ भी थोड़ा बहुत अगर लिख के आते हैं और उससे ही रेलेवेंट है जो उनसे पूछा गया है उसी से आ, मिलता जुलता आपने लिखा है तो फिर भी आपको दो पाँच आधा एक नंबर मिल ही जाएगा कहीं ना कहीं। लेकिन अगर हम एम सी क्यूज़ की बात करते हैं तो आपको पता है कि भाई एम सी क्यू या तो सही होके पूरे नंबर दे जाते हैं या फिर गलत होके ज़ीरो अंडा दे के जाते हैं, ठीक है। तो ज़रा यहाँ से मैच कर लीजिए, यहाँ पे आपको आठ एम सी क्यू हैं और सारे एम सी क्यू दो दो मार्क्स के हैं, ठीक है। तो ज़रा चेक कीजिए कि यहाँ आपको कितने नंबर मिल रहे हैं।
जैसे पहला सवाल लिखा है कि भाई फ़ेल किसे कहते हैं, तो इसका सही जवाब जो होगा वो होगा कि जिसमें वो लफ्ज़ जिससे किसी काम का करना या होना पाया जाए, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। अगर आपने ये लगाया है तो आपको दो नंबर मिल जाएंगे, अदरवाइज़ आपको ज़ीरो अंडा मिलेगा। अगले सवाल पे आइए, यहाँ लिखा है वो फ़ेल जिसमें मौजूदा ज़माने का काम हो, है ना। तो जो मौजूदा ज़माने का होता है वो आपको पता है फ़ेल हाल कहलाता है। तो इसका ऑप्शन सी सही है। अगर आपने सी लगाया है तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे, अदरवाइज ज़ीरो अंडा। अच्छा, अब यहाँ पे बहुत सारे बच्चे गड़बड़ करके आए हैं कि रहम दिल का अपोजिट वो बेदिल लगाए आए हैं। बेटा बेदिल इंसान अगर उसके पास दिल ही नहीं होगा तो वो जिए कैसे, वो मर नहीं जाएगा, ये बताइए ज़रा मुझे, है ना। तो रहम दिल होता है कि जिसके अंदर रहम हो, जिसे लोगों पे तरस आ जाए, जो किसी को प्रॉब्लम में देख के जल्दी से उसकी हेल्प करने लगे, उसे रहम दिल कहते हैं, ठीक है। और रहम दिल का अपोजिट, मुतज़ाद का मतलब क्या होता है, अपोजिट। तो इसका अपोजिट होता है संग दिल। संग दिल मतलब पत्थर दिल, कहते हैं ना तुम यार बहुत पत्थर दिल हो, है ना, उसको चोट लग गई उठा नहीं रहे हो, कहते हैं ना पत्थर दिल। पत्थर दिल का मतलब क्या हो गया, संग। संग मतलब पत्थर, ठीक है। तो इसका सही ऑप्शन संग दिल है, ना कि बेदिल या तंग दिल या शोक दिल, ये सब चीज़ें इसके ऑप्शंस नहीं है, ठीक है। अब यहाँ अगला लफ्ज़ लिखा है ख़तरात का वाहिद क्या होगा। तो देखिए ख़तरात का जो होगा ना वो ख़तरा होगा, ठीक है। आगे पे आ जाइए। अगर हम बात करते हैं मुज़क्कर, मुज़क्कर मतलब होता है आदमी वाला हिस्सा, है ना, और मुअन्नस लेडीज़ को कहते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए मुअल्लिमा, तुलबा जो तालिबा है या खाला है, ये सब लेडीज़ हैं। तो इसका सही आंसर क्या होगा, शायर, ठीक है। अब देखिए साबका किसे कहते हैं, साबका कहते हैं जो आगे लगता है। तो देखिए गैरतमंद पीछे लगा है, रोशनदान पीछे लगा है, दौलतमंद पीछे लगा है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, हम जमात, है ना। तो इसका सही ऑप्शन क्या है, हम जमात। तो अब देखिए जो आंसर मैं बता रही हूँ अगर आप वो लगा के आए तो आपको फुल फुल मार्क्स मिलेंगे, अदरवाइज ज़ीरो अंडा मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे आ जाइए। अब देखिए लिखा है जमा की निशानदेही कीजिए, यानी इसमें से कोई एक जमा है, बाकी सब क्या है, वाहिद है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, तदाबीर, ठीक है। कुर्सी, शजर, मेज़, ये सब क्या है, ये सब सिंगुलर है। आगे देखिए यहाँ लिखा है कि जिन अल्फाज के मानी जो हैं वो क्या हों, एक जैसे हों, है ना, उनको क्या कहते हैं, तो उन्हें मुतरादिफ अल्फाज कहते हैं, अगर एक जैसे मायने हों तो, ठीक है। आगे आ जाइए। अब यहाँ आपको कुछ मुहावरे दिए गए थे जिनको जुमलों में इस्तेमाल करना था, जैसे नौ दो ग्यारह होना, है ना। तो बहुत सिंपल सा है कि भाई पुलिस को देखते के साथ चो, चोर जो है वो नौ दो ग्यारह हो गया। हम्म, भेस बदलना, लिख सकते हैं चोर भेस बदलने में माहिर होते हैं। हम्म, फूले ना समाना, और जब एग्ज़ाम में मैं फर्स्ट आई तो मैं फूले ना समाई, है ना। टकसा जवाब देना, तो हम लिख सकते हैं राम ने शाम को टकसा जवाब दिया, ठीक है। अब मुझे इसका ना यहाँ पे थोड़ा सा ये जो लिखा हुआ है ना टकासा जवाब, इसका थोड़ा सा मीनिंग कन्फ्यूजन में है, तो इसलिए हम इसको कुछ ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करेंगे, लेकिन फिर भी आप इस तरह से लिख सकते हैं। उम्मीद करती हूँ सब चीज़ें आप लोग सही करके आए होंगे।
इसके बाद अगले सवाल पे अगर हम आ जाते हैं तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि कोई भी सवाल में आपको ऑप्शन नहीं दिया गया है। मतलब तीन सवाल दिए जाएँ और आपसे कहा जाए दो करो, ऐसा नहीं हुआ है इस बार, है ना। जितने भी सवाल दिए गए हैं सारे ही आपको अटैम्प्ट करने थे। तो देखिए यहाँ पहला सवाल है, ज़मीन की उम्र का अंदाज़ा कैसे लगाया जाता है? तो ज़मीन में जो मिट्टी है उसको देख के लगाया जाता है, साइंटिस्ट लगाते हैं, ये मैंने आपको पढ़ाया था। लिफाफे जो लिफाफा था उसे देखकर पोस्ट मास्टर का क्या रद्द अमल था? तो पोस्ट मास्टर ये चाह रहा था कि भाई जो भरोसा लैंचो को है वो ना टूटे, है ना, इसलिए उसने क्या कहा, सबको इकट्ठा करके पैसे इकट्ठा करने के लिए कहा, ठीक है। इंटरनेट का सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है? तो देखिए इंटरनेट के बहुत सारे फ़ायदे हैं, आपको जो अच्छा लगे आप लिख सकते हैं, लेकिन सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आज हम ना पूरी दुनिया को आ, बिल्कुल छोटा कर चुके हैं, है ना, एक गांव में तब्दील हो गई है पूरी दुनिया, क्योंकि कहीं भी कुछ होता है हमें मिनट से पहले वो ख़बर मिल जाती है, ठीक है। आगे आ जाइए, इसके बाद यहाँ पे भी आपको दोनों सवाल पूरे करने थे, ठीक है, एक एक नंबर के थे कि रज़िया सुल्तान ने अमीर आखुर का ओहदा किसको दिया था, तो आपको पता है एक हबशी था उसको दिया था। और सबक बेतकल्लुफ़ी के जो मुसन्निफ़ हैं वो कौन है, ठीक है, तो ये शायद कन्हैया लाल कपूर थे, एक बार आप बुक से चेक कर लीजिएगा। अगला सवाल देखिए यहाँ लिखा है, इसमें भी आपको दोनों करने थे कि चिड़िया जो है खुदा की तस्बीह कैसे करती है, तो चहचहा कर करती है। ये अभी मैंने आपको सम पढ़ाया था एक्स्ट्रा क्वेश्चंस में कि काबे जाने से गालिब को शर्म क्यों आती है, तो जो उनकी बदकारियाँ हैं ना, जो उनके गलत काम है, अल्लाह पाक ने जो काम मना किए हैं वो वो सारे काम करते हैं, है ना। इसलिए उन्हें लग रहा है कि अगर हम अल्लाह पाक के घर जाएंगे, क्योंकि काबा क्या है, अल्लाह पाक का घर है, है ना, तो कहते हैं अगर हम अल्लाह पाक के सामने जाएंगे तो हम किस तरह से मुँह दिखाएंगे, राइट। आगे आ जाइए, अब फिर लिखा है कि भाई दर्जा ज़ेर शेर किस शायर का है। अब यहाँ लिखा है, है कुछ ऐसी ही बात जो चुप हूँ वरना क्या बात करनी नहीं आती, है ना। तो अभी आपने पढ़ा काबा किस मुंह से जाओगे गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। तो देखिए यहाँ रदीफ़ काफ़िये से आप बहुत अच्छे से मैच कर सकते हैं और आप बता सकते हैं कि मैम ये तो गालिब का शेर है, राइट। आगे आ जाइए, अगर आपने इसका जवाब गालिब दिया है तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे, अदरवाइज़ अंडा मिलेगा, ठीक है। आगे आ जाइए, यहाँ पे फिर ये एक नंबर का सवाल है कि साहिर लुधियानवी का रियल नाम क्या था, तो इनका अब्दुल हई था शायद नाम, एक बार आप चेक कीजिएगा। अगला सवाल देखिए यहाँ लिखा है, जो तो बड़ा है तो मुझ सा हुनर दिखा मुझको, ये छालिया ही ज़रा तोड़ कर दिखा मुझको, ठीक है। अब यहाँ लिखते हैं इस शेर में गिलहरी ने पहाड़ से क्या करने को कहा है, तो वो जो छालियाँ होती है ना, जो पान के साथ लेडीज़ लोग खाती हैं ना डाल के, कुछ लोग उसे छाली बोलते हैं, कुछ लोग उसे डली बोलते हैं, कुछ लोग उसे सुपारी बोलते हैं, है ना। बल्कि सुपारी उसका न्यू वर्जन हो गया है, सुपारी में तो थोड़ा थोड़ा मिठास और पीपलमेंट वगैरह मिला हुआ होता है, आ, लेकिन जो छाली होती है ना वो अजीब सी बकटी बकटी सी होती है, आप लोगों ने शायद देखी भी होगी, ठीक है। तो उसने ना छाली तोड़ के दिखाने के लिए कहा है कि भाई तुम बहुत बड़े हो ना, तो ज़रा मुझे छाली तोड़ के दिखाओ, राइट। तो ये था आपका बहुत छोटा सा पेपर जिसे मेरे ख्याल में आपने आधे एक घंटे में कर ही लिया होगा, है ना, ज़्यादा टाइम तो आप लोग ने लिया नहीं होगा। चलिए मैं उम्मीद करती हूँ, अल्लाह पाक से दुआ करूँगी कि आप सब लोग खूब अच्छे नंबर से पास हों, ठीक है। अब मैसेज करके मुझे लोग बताइए कि आपके जो ये टिक मार्क हैं, है ना, आठ, इसमें से कितने सही रहे आपके, ठीक है। ये आठ टिक मार्क है क्योंकि बाकी क्वेश्चंस तो ऑलमोस्ट इंशाल्लाह आप लोग ने सही किए ही होंगे। अगर आपने कुछ मिलता जुलता भी किया है तो भी आपको आधा एक नंबर मिल ही जाएगा, लेकिन टिक मार्क में आपको नंबर नहीं मिलते, ठीक है। तो ज़रा मुझे कमेंट करके बताइए कि एमसीक्यूज़ में कितने रहे आप लोगों के। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इलेवेंथ क्लास की वीडियोस भी मैं अपलोड करूँगी इंशाल्लाह, तो आप लोग देखते रहिएगा और रोज़ पढ़ाई कीजिएगा। ये जो आप लोग एग्ज़ाम से पहले कमेंट करते हैं ना, मैम आज आधा घंटा पहले मैं पढ़ रही हूँ, ये कोई फोकियत नहीं है बेटा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.